दोस्तों नमस्कार, यह है Margdarshan For Civilservices, मैं anuragchaudhary। दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे भारत की प्रमुख जल विद्युत परियोजनाएं। दोस्तों देश में बिजली के विकास का काम विद्युत मंत्रालय देखता है। संविधान में बिजली समवर्ती सूची में है और इसकी उपलब्धता और वितरण का दायित्व मुख्यतः राज्यों की जिम्मेदारी है। भारत में जल विद्युत का विकास अठारह सौ संतानवे में दार्जिलिंग के समीप सिंद्रापोंग में 200 किलोवाट क्षमता के प्रथम प्रतिष्ठान के संचालित होने के साथ प्रारंभ हुआ था और भारत में प्रथम जल परियोजना 4.5 मेगावाट की कावेरी नदी पर शिवसमुद्रम कर्नाटक में थी, जिसे 1899 में मैसूर के महाराजा ने संचालित किया था और जिसने कोलार खदान को 1902 में विद्युत आपूर्ति प्रारंभ की थी। इसकी क्षमता का विस्तार 1927 तक विभिन्न चरणों में 42 मेगावाट हो चुका था। दोस्तों जान लेते हैं कि जल विद्युत परियोजना क्या होती है। तो बहते हुए जल की ऊर्जा से जो विद्युत ऊर्जा उत्पन्न की जाती है उसे जल विद्युत कहते हैं। जल विद्युत ऊर्जा का एक नवीकरणीय स्रोत है जो प्रदूषण रहित और पर्यावरण के अनुकूल होता है। भारत में हमने देखा कि जल विद्युत परियोजना की शुरुआत अठारह सौ संतानवे में दार्जिलिंग में सिंद्रापोंग से हुई थी और सबसे पहली जो जल परियोजना थी वो कावेरी नदी पर शिव समुद्रम में, जो कि कर्नाटक में था, वहाँ पे शुरू हुआ था। तो अब आइए देख लेते हैं भारत की प्रमुख जल विद्युत परियोजनाएं कौन-कौन सी हैं। पहले हम देखेंगे भारत की प्रमुख जल विद्युत परियोजनाओं में उत्तर प्रदेश की परियोजनाएं जो हैं वो उत्तर प्रदेश की जल विद्युत परियोजनाएं कौन-कौन सी हैं उनके बारे में महत्वपूर्ण परियोजनाएं। तो पहला है रामगंगा परियोजना, ये रामगंगा नदी पर स्थित है। रिहंद परियोजना रिहंद नदी पर स्थित है। रिहंद परियोजना जो पिपरी के निकट है सोनभद्र में, रिहंद परियोजना रिहंद नदी पर है। चिबरो परियोजना इम्पॉर्टेंट है यूपी स्पेशल के लिए भी। चिबरो परियोजना टोंस नदी पर स्थित है। चिल्ला परियोजना इम्पॉर्टेंट है, ये चिल्ला नदी पर स्थित है। माता टीला परियोजना बेतवा नदी पर है। तो ये उत्तर प्रदेश की प्रमुख जल विद्युत परियोजनाएं थीं। अब आइए देखते हैं उत्तराखंड की प्रमुख जल विद्युत परियोजनाएं। इसमें पहला है टिहरी परियोजना। टिहरी परियोजना जो कि भागीरथी पर है। कोटेश्वर जल विद्युत परियोजना ये भी भागीरथी पर स्थित है।
टनकपुर परियोजना काली नदी पर, मलेरी झेलम परियोजना धौली गंगा नदी पर स्थित है। गोहना ताल परियोजना इंपॉर्टेंट है, गोहना ताल परियोजना बिरही गंगा नदी पर स्थित है। इसके अलावा जो किसाऊ बांध परियोजना है, किसाऊ बांध, किसाऊ बांध परियोजना टोंस नदी पर है और करमोली परियोजना जाड़ गंगा नदी पर स्थित है। लखवर ब्यासी परियोजना यमुना नदी पर। तो जो पर्वतीय प्रदेश हैं वहाँ पे जल विद्युत की संभावना अधिक होती है, क्योंकि वहाँ बांध बनाकर जल को एकत्र करने की सुविधा प्राकृतिक रूप से ही उपलब्ध होती है। वहाँ पे hydroelectricpower प्लांट बनाए जा सकते हैं और वहाँ पे जल विद्युत उत्पादन की संभावनाएं अधिकतम होती हैं। अब आइए देख लेते हैं मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश की जो प्रमुख जल विद्युत परियोजनाएं हैं वो कौन-कौन सी हैं। तवा परियोजना तवा नदी पर स्थित है। इंदिरा सागर परियोजना नर्मदा नदी पर, नर्मदा सागर परियोजना नर्मदा नदी पर स्थित है। इसके अलावा ओंकारेश्वर परियोजना नर्मदा नदी पर है। बाण सागर परियोजना सोन नदी पर है। गांधी सागर परियोजना चंबल नदी पर स्थित है। माहेश्वर परियोजना, माहेश्वर परियोजना नर्मदा नदी पर और पेंच परियोजना पेंच नदी पर है। तो ये सारी मध्य प्रदेश की जल विद्युत परियोजनाएं हैं। अब आइए देख लेते हैं हिमाचल प्रदेश की प्रमुख जल विद्युत परियोजनाएं कौन-कौन सी हैं। तो हिमाचल प्रदेश का पहला है नाथपा झाकरी परियोजना, ये सतलज नदी पर स्थित है। चामेरा परियोजना रावी नदी पर। रणपुर परियोजना जो कि सतलज नदी पर स्थित है। खाब परियोजना स्पीति नदी पर, जो सतलज की सहायक नदी है स्पीति। खाब परियोजना इंपॉर्टेंट है, खाब परियोजना ये स्पीति नदी पर स्थित है। जवाई परियोजना, जवाई परियोजना जवाई नदी पर है। और कोल्डम पन विद्युत परियोजना, तो कोल्डम जगह का नाम है, कोल्डम पन विद्युत परियोजना ये सतलज नदी पर स्थित है और national thermal power corporation NTPC द्वारा जो प्रायोजित है, ये पहली पन विद्युत परियोजना है। नहीं तो ऐसे ही ntpc कोयला आधारित विद्युत उत्पादन का काम करता है, लेकिन कोल्डम या कोलदम पन विद्युत परियोजना सतलज नदी पर स्थित है हिमाचल प्रदेश में। ये ntpc द्वारा प्रायोजित पहली पन बिजली परियोजना है। अब आइए देखते हैं जम्मू कश्मीर में प्रमुख जो जल विद्युत परियोजनाएं हैं। जम्मू कश्मीर में चुटक परियोजना सुरू नदी पर है, तुलबुल परियोजना झेलम नदी पर, ऊंझ परियोजना जो कि ऊंझ नदी पर स्थित है। निम्मो बागजो जल विद्युत परियोजना सुरु नदी पर है। सुरु नदी पर चुटक भी है और निम्मो बागजो परियोजना दोनों सुरु नदी पर स्थित हैं। उरु उरी परियोजना झेलम नदी पर है। सलाल जल विद्युत परियोजना चिनाब नदी पर और बोरसर परियोजना चिनाब नदी पे है। दुलहस्ती पावर प्रोजेक्ट ये भी चिनाब नदी पर स्थित है। किशन गंगा परियोजना किशन गंगा नदी पे है। तो जो जल विद्युत परियोजनाएं हैं अधिकतर वो नदियों के नाम से ही हैं या स्थानीय क्षेत्र में जहाँ पे हाइड्रो पावर स्टेशन स्थापित किए गए हैं उस क्षेत्र के लोकल नाम से उनकी स्थापना की गई है। अधिकतर परियोजनाएं जिन नदियों पे हैं उन्हीं के नाम से हैं, जैसे ऊंझ परियोजना ऊंझ नदी पे है और इसी प्रकार से कई अन्य नर्मदा परियोजना ये नर्मदा नदी पे है। लेकिन कुछ ऐसे पावर प्रोजेक्ट हैं जो कि स्थानीय नाम जहाँ पे वो स्थित हैं उसके नाम से बनाए गए हैं। कर्नाटक के प्रमुख जल विद्युत परियोजनाओं के बारे में जान लेते हैं। कर्नाटक का ये है पहली है तुंगभद्रा परियोजना। तुंगभद्रा परियोजना तुंग और भद्रा नदी के संगम पर स्थित है। ये तुंगभद्रा परियोजना। काली नदी परियोजना काली नदी पर स्थित है। काली नदी परियोजना एक हम लोगों ने और देखा था, उत्तराखंड में स्थित है और कर्नाटक में भी काली नदी पर काली नदी परियोजना स्थित है। अलमाटी प्रोजेक्ट ये कृष्णा नदी पर है। शरावती परियोजना शरावती नदी पर स्थित है। शरावती एक शरावती नदी का नाम और प्रसिद्ध है, किस लिए हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा शरावती किस लिए प्रसिद्ध है या शरावती का नाम आपने कहाँ पढ़ा है। घाट प्रभा परियोजना घाट प्रभा नदी पर है। भद्रा परियोजना भद्रा नदी पर स्थित है। जो तुंगभद्रा में सहायक नदी भद्रा है एक, वो भद्रा परियोजना अलग से भद्रा नदी पर स्थित है। इसके अलावा जो पहला अपना जल विद्युत परियोजना थी शिव समुद्रम, सबसे पहली स्थापित परियोजना, वो कावेरी नदी पर स्थित है। अब आइए देख लेते हैं पंजाब में प्रमुख जल विद्युत परियोजनाएं कौन-कौन सी हैं। इसमें पहला है पोंग परियोजना ब्यास नदी पर, भाखड़ा परियोजना सतलज नदी पर, भाखड़ा नंगल परियोजना सतलज नदी पर है, देहर परियोजना जो कि ब्यास नदी पर स्थित है और शाहपुर कांदी परियोजना रावी नदी पर। तो ये पंजाब की प्रमुख परियोजनाएं थी जल विद्युत परियोजना। भाखड़ा नंगल परियोजना सबसे ज़्यादा क्षमता वाला है। राजस्थान की प्रमुख जल विद्युत परियोजनाओं के बारे में जान लेते हैं। राजस्थान में पहला है जवाई परियोजना, जवाई नदी पर स्थित है। राणा प्रताप सागर परियोजना चंबल नदी पर और जवाहर सागर परियोजना ये भी चंबल नदी पर स्थित है।
अब देखते हैं आंध्र प्रदेश की प्रमुख जल विद्युत परियोजनाएं। तो आंध्र प्रदेश में जल विद्युत परियोजनाएं बहुत मात्रा में हैं, इनके बारे में जान लेते हैं। पहला है मचकुंड परियोजना, मचकुंड नदी पर है। लोअर एवं अपर सिलेरू जल विद्युत परियोजना, ये सिलेरू नदी पर है। पोचमपाद परियोजना गोदावरी नदी पर स्थित है। निजाम सागर परियोजना, निजाम सागर परियोजना जो कि मंजरी नदी पे है, ये गोदावरी की सहायक नदी है मंजरी, निजाम सागर परियोजना उसी पर स्थित है, इम्पॉर्टेंट है। श्री सेलम परियोजना कृष्णा नदी पर स्थित है। नागार्जुन सागर कृष्णा पे है, तो नागार्जुन सागर आप ऐसे भी याद कर सकते हैं, कृष्ण अर्जुन, तो नदियों में कंफ्यूजन नहीं होगा। नागार्जुन सागर परियोजना कृष्णा नदी पे है। और रामगुंडम परियोजना गोदावरी, गुंडम गोदावरी, रामगुंडम परियोजना गोदावरी नदी पर स्थित है। अब आइए देख लेते हैं अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल पर्वतीय प्रदेश है अपना, यहाँ पे भी जल विद्युत उत्पादन की संभावनाएं अधिक हैं। तो अरुणाचल प्रदेश में जो प्रमुख hydroelectricpower Project हैं उसमें पहला है अपर लोहित परियोजना, ये लोहित नदी पर स्थित है। तवांग परियोजना तवांगचू नदी पर बनाया गया है। दिबांग परियोजना दिबांग नदी पर स्थित है। और अपर सियांग परियोजना जो कि सियांग नदी पर है। अरुणाचल प्रदेश की एक अन्य बिजली पन बिजली परियोजना है कामेंग, कामेंग प्रोजेक्ट, ये कामेंग नदी पर है। कामेंग ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है, उसी पर कामेंग परियोजना बनाई गई है। रंगा नदी परियोजना जो कि रंगा नदी पर स्थित है। आगे तमिलनाडु की प्रमुख जल विद्युत परियोजनाएं हैं। पेरियार परियोजना, पेरियार परियोजना पेरियार नदी पर है। मैटूर डैम प्रोजेक्ट ये कावेरी नदी पे है, काफ़ी प्रसिद्ध है मैटूर परियोजना जो कि कावेरी नदी पर है। पापनाशनम परियोजना, पापनाशनम परियोजना ताम्रपर्णी नदी पर बनाई गई है। और पायकारा प्रोजेक्ट जो कि पायकारा नदी पे है, पायकारा प्रोजेक्ट ये तमिलनाडु का पहला जल विद्युत परियोजना है। महाराष्ट्र की प्रमुख जल विद्युत परियोजनाओं के बारे में जान लेते हैं। महाराष्ट्र का जायकवाड़ी प्रोजेक्ट है, जायकवाड़ी परियोजना जो कि गोदावरी नदी पर स्थित है। गिरना प्रोजेक्ट ये गिरना नदी पर है। और कोयना जल विद्युत परियोजना कोयना नदी पे है। तो महाराष्ट्र में बहुत ज़्यादा कुछ याद करने की बहुत आवश्यकता नहीं है। जायकवाड़ी आप याद रखिए, जायकवाड़ी गोदावरी, गिरना जो परियोजना है वो गिरना नदी पे है, कोयना परियोजना कोयना नदी पे है। अब आइए देख लेते हैं कुछ राज्यों में जो इम्पॉर्टेंट नदी जो जल विद्युत परियोजनाएं हैं उनके बारे में। तो पहला है इसमें कोसी परियोजना। कोसी परियोजना आपकी कोसी नदी पर स्थित है बिहार में। कदाना परियोजना कदाना माही नदी पर स्थित है जो कि गुजरात में है। हीराकुंड परियोजना आप जानते हैं उड़ीसा में है, महानदी पर स्थित है हीराकुंड परियोजना। कुलसी परियोजना, Kulsi K U L S I, Kulsi परियोजना असम में कुलसी नदी पर स्थित है। कोपली परियोजना इंपॉर्टेंट है, कोपली परियोजना जो कि असम में है, कोपली नदी पर। इडुक्की केरल में है, इडुक्की परियोजना केरल में पेरियार नदी पर स्थित है। सबरीगिर परियोजना इंपॉर्टेंट है, सबरीगिर परियोजना ये पंबा नदी पर है जो कि केरल में स्थित है। इसके अलावा तीस्ता परियोजना तीस्ता नदी सिक्किम में स्थित है। आगे देखते हैं तिपाई मुख परियोजना। तिपाई मुख परियोजना बराक नदी पर मणिपुर में स्थित है। दामोदर घाटी परियोजना DVC Damodar valley corporation limited, ये दामोदर घाटी परियोजना जो है ये दामोदर नदी झारखंड में स्थित है। मयूराक्षी परियोजना मयूराक्षी नदी झारखंड में स्थित है। तुईबाई परियोजना तुईबाई नदी मिजोरम में स्थित है। और एक अन्य महत्वपूर्ण जल विद्युत परियोजना है दोयांग। दोयांग परियोजना ये दोयांग नदी पर नागालैंड में स्थित है। दोयांग ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है। इसके अलावा स्वर्ण रेखा परियोजना है। स्वर्ण रेखा परियोजना स्वर्ण रेखा नदी पर स्थित है झारखंड में स्वर्ण रेखा नदी। और कालपोंग परियोजना इंपॉर्टेंट है, कालपोंग नदी अंडमान। अंडमान में जो सबसे महत्वपूर्ण नदी परियोजना है वो है कालपोंग, जो कि कालपोंग नदी अंडमान में स्थित है। इसके अलावा तुइरियल जल विद्युत परियोजना, तुइरियल इंपॉर्टेंट है, तुइरियल मिजोरम, तुइरियल नदी पर स्थित है जो कि मिजोरम में है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो भारत की प्रमुख जल विद्युत परियोजनाएं। इसके अंतर्गत हमने देखा विभिन्न राज्यों में स्थित जो जल विद्युत परियोजनाएं हैं, भारत की पहली जल विद्युत परियोजना कौन थी, और जो ऊर्जा है या जल विद्युत ऊर्जा विद्युत ऊर्जा है ये समवर्ती सूची का विषय है और राज्यों को जिम्मेदारी दी गई है विद्युत उत्पादन के लिए। ऊर्जा का प्रमुख स्रोत है विद्युत ऊर्जा। आज सभी प्रकार के जो हमारी गतिविधियां हैं सब में विद्युत ऊर्जा की आवश्यकता होती है, हमारे दैनिक कार्यों में इसकी आवश्यकता पड़ती है और औद्योगिक क्षेत्र में इसका बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। तो हमने आज देख लिया भारत की प्रमुख जल विद्युत परियोजनाओं के संबंध में। यहाँ से दोस्तों एक दो क्वेश्चन तो हमेशा आते हैं, जैसे ये पूछता है कि फला जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है, या सबसे इम्पॉर्टेंट ये पूछता है किस नदी पर स्थित है। तो आप यहाँ से तैयार कर लीजिएगा।
पीडीएफ आपको आवश्यकता होगी तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहाँ पे पीडीएफ आप वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। एक दो क्वेश्चन मैंने पूछे हैं, आप वीडियो देखिएगा और कमेंट बॉक्स में उन प्रश्नों के उत्तर ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे अन्य किस विषय पे आप वीडियो चाहते हैं इसके बारे में भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।